Hi everyone, welcome to Radha's kitchen. मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ साउथ इंडियन डिशेस, वो है मैसूर bonda या इसको मैसूर भाजी भी आप कह सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल में आधा कप दही को डाल रही हूँ। ये गाढ़ा दही है और थोड़ा सा खट्टा भी है, ज़्यादा खट्टा वाला दही नहीं लेंगे, जो नॉर्मली दही होता है उसको लेंगे। इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं और यहाँ पर मैंने बेकिंग पाउडर को एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप खाने वाला सोडा जो होता है उसको भी एक चम्मच ले सकते हैं या फिर इनो फूड सॉल्ट ले सकते हैं। ये देखिए इस तरह लिक्विड फॉर्म में हम इसको थोड़ा सा फेंट लेंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरह हमारा दही लिक्विड फॉर्म में आ गया है। अभी यहाँ पर मैंने एक कप जो है मैदा डाल रही हूँ। मेजरमेंट का आप ध्यान रखें, एक कप मैदे के लिए आधा कप मैंने दही लिया है और तीन से चार चम्मच मैंने यहाँ पर चावल का आटा को डाली हूँ। ये ऑप्शनल है। चावल के आटा डालने से हमारा जो bonda है ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनता है। तो अगर आप पसंद करते हैं तो आप डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका घोल तैयार कर लेंगे गाढ़ा सा। एक साथ पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और मिक्स करते रहेंगे। एक डायरेक्शन में घुमाते हुए हम इसका गाढ़ा सा बैटर तैयार कर लेंगे। जितना अच्छे से हम फेंटेंगे उतना अच्छे से हमारा फूला फूला bonda तैयार हो जाएगा और स्पंजी बनेगा। ये देखिए इस तरह हमारा बैटर तैयार हो गया है। इतना ही पतला रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है। अभी इसमें मैं डाल दूंगी ग्रेट किया हुआ अदरक। थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा को मैंने ग्रेट कर लिया है। बारीक कटा हुआ कड़ी पत्ता, इसमें कड़ी पत्ता डालने से उसका टेस्ट बढ़ जाता है, तो आप ज़रूर डालें। बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्ची बारीक कटा हुआ और हरा धनिया बारीक कटा हुआ इसको डाल देते हैं। आप चाहे तो प्याज को स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पर ग्रेट किया हुआ नारियल भी मैंने डाला है। नारियल डालने से इसका टेस्ट दुगना हो जाता है, तो ज़रूर डालें आप नारियल। और थोड़ा सा जीरा डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच। और इन सबको हाथों में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ध्यान रखें हम पहले से नमक डाल दिए हैं।
ये देखिए इस तरह फेंट लेंगे अच्छे से। यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर एक कढ़ाई में रिफाइन ऑयल को गरम कर ली हूँ। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद हम हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और थोड़ा थोड़ा पोर्शन बैटर से लेके ऑयल में डाल देंगे। आप साइज छोटा या बड़ा कर सकते हैं। कढ़ाई में जितना स्पेस है उतना ही डालें। ये डालने के बाद दो मिनट के बाद ये फूल जाता है, बड़ा बड़ा bonda बन जाता है, तो आप उस हिसाब से डालें। फ्रेंड्स, हमारे चैनल को Subscribe नहीं किए हो तो Subscribe कर देना, बेल आइकन को दबा देना ताकि नया वीडियो जो मैं अपलोड करूं आपके पास तुरंत पहुंच जाए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और शेयर करना अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। फ्रेंड्स, पलटते पलटते हम लाइट गोल्डन ब्राउन होते तक फ्राई करेंगे। गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम में रखना है। चार से पाँच मिनट के अंदर ये फ्राई हो जाता है अच्छे से। ये देखिए कितना अच्छा फूला फूला हमारा bonda बन गया है। अभी हम निकाल लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। इसी तरह सारे bonda को हम फ्राई कर लेंगे। मैं दूसरे बैच का भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेके ऑयल में डालते रहेंगे। आप चाहे तो इसको हाथों में गोल गोल करके भी डाल सकते हैं। मैं इस तरह डाल रही हूँ जैसे भजिया डालते हैं, पकौड़ी वगैरह जो डालते हैं, मैं वैसे ही डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, ये साउथ इंडियन डिशेस है, इसको बहुत पसंद करते हैं। नारियल चटनी के साथ इसको खाया जाता है तो बहुत टेस्टी लगता है। अब ये देखिए फ्राई हो गया है हमारा दूसरा बैच का भी, तो इसको निकाल लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा गर्मा गर्म मैसूर bonda यानी मैसूर भाजी बनके रेडी हो गया है सर्व करने के लिए। ये दिखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में ही उतना ही टेस्टी होता है। तो फ्रेंड्स, आप इसको नारियल चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। नारियल की चटनी मैं आपके साथ शेयर की हुई हूँ, वीडियो में जाके आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस तरह मैसूर bonda घर पर बनाइए, खाइए और कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। मैं आऊँगी आपके साथ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक।